नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंस धर्मा सनमार्ग पित्री पक्ष में जो हमारे पुर्वज है वो सुख्ष रूप में आकर हमसे कुछ चाहत रखते हैं और कुछ ऐसे माधेम हैं जिन sharpen से हमें सुभ और असुभ संकेत भी देते हैं कि वो हमसे स हास प्रियोग करके आप उनको मना सकते हैं छोटे से कारे उनको संतुष्टी देती है तर पित्रिपक्ष चल रहा है और यह समय बहुत ही सुमाना जाता है क्योंकि इस समय में आप पुर्वज जो है आपके अपने परिजनों के यहां आते हैं और उनको आसिरभाद भी देते ह सास्त्रों में पित्रिपक्ष को लेकर कई बाते बताई गई हैं इन दिनों में सुबह जल्दी उठना चाहिए और अगर आप छोटे छोटे कारे करें तो ऐसे में आपके माता पर जो मालक्षमी है उनका आसिरभाद तो बरसेगा ही पित्री दे भी प्रसन्न होते हैं और आ अरली मॉर्निंग उठते ही याद रखिए जैसे ही आप सुबह उठते हैं पहले जारू लगाने के पहले दर्वाजे से घर से बाहर निकलने के पहले जो घर का में बैक्ती है या कोई भी बैक्ती जो सबसे पहले उठा वही एक काम कर ले एक बाल्टी में लोटा में पानी ले एक चुटकी हल्दी डाले और दर्वाजे को दो दें ऐसा करने से आपके घर में देखिएगा बरकत होगी आपकी उन्नती होगी कभी धन की कमी नहीं होगी साथी परिवार के सदस्यों के बीच प्रेम बढ़ा रहता है धन आता रहता है दूसरा जो पक्छी है उनको दाना डाले लेकिन एक बात याद रखिएगा बहुत साई लोग च्छत पर डाना डाल देते हैं आप ऐसा ना करें आप ने च्छत पर डाना टो डाला लेकिन अगर कभूतर आ गया चुगने के लिए तो फिर यहां पर रहु एक्टिव हो जाएगा फिर जीवन में परिसान पित्री पक्ष में ही नहीं बलकि अन्ने दिनों में भी आप एक मिट्टी के बरतन में आप या फिर किसी भी चीज में आप जल भर कर कहीं पर भी साइड में रख दिया करें चिडिया लोग जो होता है पंच्छी लोग वो लोग जल पियेंगे कोई जानबर जल पियेगा इ आपकी स्वास्त की समस्याएं बाधाएं भी समाप्त होगी और पितर देवों को भी अच्छा लगेगा उनको मुक्ती मिलेगी वैसे तो पित्री पक्ष में एक नियम बना लें कि हर रोज गाए और कुत्ते को जरूर खाना दें कुत्ते या गाए तोड़ में से जो भी लेकिन पित्री पक्ष में जब आप हर रोज सूरी को जल देंगे ये बहुत ही सुकार है और सूरी को जल देते समय जल में आप एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित करें और साथ ही सूरी को जल देने के बाद दक्षिन दिसा की और मुह करके पित्रों का ध्यान करते वे ज मिलती है लेकिन जब पित्री देवों को आप जल देंगे तो जल में एक चुटकी काला तिल डाल कर ही डा और पित कीजिएगा उनका असिरबाद आप पर बना रहेगा वैसे तो पित्री पक्ष में गाय कुत्ता कव्वा चीटी और देपता पांचों के लिए आहाड निकाला जाता है वैसे आप भी चाहें तो ऐसा कर सकते हैं नहीं तो सिर्फ अगर गाय को भी खिलाएं तो आपको सभी का आहाड निकालने के इतना ही पुन्यफल प्राप्त होता है तो पित्री पक्ष में कुछ ऐसे पेड़ पौधे भी है जो प्रान बायू देते हैं जीवन की पर निमित रूप से पीपल के ब्रिक्ष के नीचे एक दीपक जरूर जला है इससे पित्री देव परसन्न होते हैं तो दीपक जलाने से और दीपक के बगल में Dj court जल डाल देने से पित्री देवों की आत्मा को त्रिप्ति बिलती है दीपक जहाँ रखा है आपने वही परजम माप्त हो जाएगा वैसे तो बर्गत का पेड जो होता है ना उसको लगाने से पित्रों की मुक्ति हो जाती है अगर कोई पित्री हैं लंबे समय से भटक रहें आपके सपने में बार बार आ रहे हैं तो आप बर्गत के नीचे बैट कर सिपजी की पूजा कर सकते हैं या फिर आप अपने हाथों से कहीं भी सारवजनी का स्थान पर बर्गत का पौधा लगाते हैं आपके पित्री देवों को मुक्ति मिल जाएगी तीसरा है बेल का पौधा जो बेल का ब्रिच है ना वो मुक्ति देने वाला पौधा है जो सिपजी का सबसे प्री है और बेल ब्रिच क को मुक्ति मिल जाती है और वो जन्व जन्वांतर के बंधन से मुक्त हो जाता है तो पित्री पक्ष में अगर आप बेल का ब्रिच अपने हाथों से लगा दें तो ओत्रिप्त आत्माओं को सांती मिल जाती है तो बेल पत्र का पेड जरूर लगाएं चौथा है असोक का पेड कहते हैं जहां आशोक का पेड़ होता है वहां दुख तकलीफ सोक हो ही नहीं सकता आहीं नहीं सकता और अगर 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 अपने घर के मुखे दरवाजे पर लगा लें पित्री पक्ष में तो घर का भारीपन समाप्थ हो जाएगा घर में सुक्सम्रद्धी बरकत बढ़ी जा आते हैं तो पितर देवों को भी निश्चित रूम से उनको मुक्ष मिल जाती है उनको त्रिप्ति मिलती है और अगर तुलसी का पौधा घर में फले फुले तो घर में अकाल मिर्द्धी की नौवत कभी नहीं आती तो कुछ ऐसी चीजे है जिनका घर में होना अपने आप में संपूर्णता का प्रतीक है अपने आप में जीवन को खुशियों को बढ़ाने का प्रतीक है तो बर्गत, पीपल, बिलुपत्र, असोक और तुलसी अब दूसी तरफ देखिए वैसे तो बहुत सारे नियम है लेकिन नियम उतने लोग मानते नहीं क्योंकि दुनिया आधुनी खो रहा है अपने हाथों से अगर पौधे लगा दें तो कोई आनी भी नहीं है आप जरूर लगाए अब एक और खास बात आपसे हम साचा करेंगे फिर बताएंगे कि पित्री देवों के निमित कहां दीपक जलाएं और क्या करें देखिए हमारा सास्र कहता है कि कववा अतिती आगमन का सूचक है तो पित्रों का आस्र अस्थल भी माना जाता है और स्राद पक्ष में कववा का बहुत महत्व है क्योंकि कववों को भोजन कराना अर्थात अपने पित्रों को भोजन कराना एक ही बात है क्योंकि आत्मा एक कवे के सरीर में स्थित होकर बिचरन करती है गरूर जी महराज वैसे तो भगवान स्रीहरी के वाहन है और भगवान गरूर के नाम पर ही गरूर पुरान है जिसमें स्राद कर्म, स्वर्ग लोग, पित्ती लोग, आदी का भी उल्लेक है तो पक्चों में गरूर जी को बहुत ही पभित्र माना गया है और भगवान राम को मेगनाद के नाग पास से मुक्ती दिलाने बाले गरूर का ही आस्रे लेते हैं इसलिए गरूर का भी महत्रह है हंस एक ऐसा पक्ची है जो देव आत्माएं आस्रे लेती है और आत्माओं का ठीकाना है अपने जीवन में जिन्होंने पुने कर्म किये हैं नियम का पालन किये हैं वे हंस की योनी में आते हैं कुट्टा जो कुट्टा है वो यम का दूत माना जाता है कहते हैं इसके माध्यम से जो बस्तुए इस्वर माध्यम से बस तुए नजर आती है दरसल कुत्ता एक प्राणी है भविस्य में होने वाली घटना हो और इस्वर का माध्यम की आत्मा है उसको देखते हैं लेकिन दूसरी तरफ गाय जो देवी देपताओं का निवास अस्थान है क्योंकि देवी देपताओं का सभी निवास हाती वैसे तो हिंदू धर्म में भगवान गनेश अक्षा तूरूप माना गया है इंद्र का वाहन है तो हाती को पुर्वजों का प्रतीक भी माना जाता है क्योंकि जिस दिन किसी हाती की मिर्टी हो जाती है उस दिन कोई साथी भोजर नहीं करता हातियों को अपने और इसको और इसके साथ ही आपको चाहिए होगा एक बरतन में पात्र में पानी और एक पात्र में सफेद मिठाई या मीठी वस्तू अब इसको लेकर अपने घर की च्छत पर चले जाएं अगर च्छत नहीं है आपका फ्लैट में रहते हैं तो घर से बाहर निकले बांडरिव अगले दिन सुबह अगर किसी पंची ने खा लिया है तो अच्छी बात नहीं खाया है अगर आप च्छत पर रखते हैं तो पानी को पौधे में डालने जो मिठाई है अपने अर्पीत की है उसको किसी जानबर को खिला दे और जो दीपक है कही मिठी में दबा दे अगर और पित्री पक्ष में कोई भी भिकारी आपको मिल जाए कुछ मांगे उन्हें कम से कम खाने की बस्तू जरूर दे हर हर महादेव हम फिर मिलेंगे